हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे हाईकोर्ट भर्ती के जो पद हैं, group c के, डी के, स्टेनो के, ड्राइवर के, इन सब का जो काम है, एक्चुअली इनसे काम क्या करवाया जाता है, कितने घंटे काम करवाया जाता है, काम का कितना दबाव रहता है, अधिकारियों का कितना दबाव रहता है और मेंटल प्रेशर कितना रहता है, इन सभी चीज़ों की बात इस वीडियो में करने वाले हैं। वीडियो को पूरा देख कर जाइएगा। और ये चैनल आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती के लिए स्पेशल चैनल है, सारी जानकारी उपलब्ध है, फॉर्म भरने से लेकर आपकी ज्वाइनिंग होने तक, सैलरी आने तक, ठीक है। तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर ये भर्ती आपको देखनी है। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे। सबसे पहले group C जूनियर असिस्टेंट post जो है इसकी, उससे शुरू करेंगे कि क्या काम रहता है जूनियर असिस्टेंट वालों का या पेड अप्रेंटिस वालों का, ठीक है। बात करें सबसे पहले काम की, तो काम इनका क्या रहता है, इनको कई तरीके की पोस्ट दी जाती हैं जिला न्यायालय, सत्र न्यायालय में, ठीक है। एक पोस्ट तो इनकी हो गई क्लर्क की, जिसमें ये सीनियर क्लर्क के साथ या अकेले एक ऑफिस में, एक न्यायालय के ऑफिस में क्लर्क हो सकते हैं, या फिर सीनियर ऑफ जो क्लर्क है उसके अंडर एक क्लर्क हो सकते हैं। तो वहाँ क्लर्क रहते हुए काम दिया जाता है। जो पत्रावलियाँ रखी हुई हैं उस कार्यालय में, उनसे संबंधित जितना भी काम होगा, कौन सी दिनांक को पत्रावलियाँ पेश होनी है, कौन सा कागज़ उसमें दाखिल हुआ है, और जिस टाइप की वो पत्रावलियाँ हैं उसके रजिस्टर में उन्हें मेंटेन करना है, उनका एक हमें टैली तैयार करना है, ठीक है। उसे नक्शा कहते हैं, नक्शा तैयार करना होता है कि ये पत्रावलियाँ इतनी हमारे पास, इनका इतने का निस्तारण हो गया है या जो भी हो गया है, वो सारा आपको नोट करके हर महीने देना पड़ता है, जितनी पत्रावलियाँ, जितनी फाइलें आपके अंडर रखी हुई हैं, ठीक है। ये बाबू के पद पे रहते हुए काम है। अगर इसी जूनियर असिस्टेंट को पेशकार के पद पे बिठा दिया जाए तो प्रतिदिन लगने वाले जो वाद हैं, जो केस हैं, उन सब की जो ऑर्डर शीट होती हैं कि आज कौन सी पत्रावली में क्या हो रहा है, ठीक है, उन्हें अधिकारी जो बैठा है, पीठासीन अधिकारी जो जज बैठा उसके सामने पेश करना होता है कि सर इस पत्रावली में ये हो रहा है, ठीक है। ये पेश कौन करवाता है, तो संबंधित जो वादकारी होते हैं, जो अधिवक्ता होते हैं, वो पत्रावलियाँ पेश करवाते हैं, ठीक है। ये पेशकार रहते हुए इस पद पे काम होता है। अब तीसरी चीज़ क्या है, पेशकार और क्लर्क जो बाबू कहा जाता है उसके अलावा भी इनका काम होता है, ठीक है। उसके अलावा कई सारे अनुभाग हैं, जैसे आमीन अनुभाग हो गया आपका, नकल अनुभाग हो गया आपका, ठीक है, या अकाउंट का अनुभाग हो गया आपका। ऐसी जगहों पर भी इनकी पोस्टिंग हो जाती है, या नजारत अनुभाग में नाजिर, डिप्टी नाजिर या अन्य किसी पद पर, ठीक है।
तो यहाँ पर भी इनको इसी टाइप का काम दिया जाता है। मोस्टली नए जो भर्ती होती है उसे नकल अनुभाग में भेजते हैं। नकल अनुभाग में किसी भी फाइल से संबंधित अधिवक्ता एक सवाल डालता है कि इस फाइल का ये वाला कागज़ की कॉपी हमें चाहिए, ठीक है। तो वो नकल का काम है, उस फाइल को ला के जिस भी ऑफिस में होगी वहाँ से ला के उसकी कॉपी करके उसे मोहर लगा के ट्रू कॉपी की ये सत्य प्रतिलिपि कोर्ट द्वारा जारी की गई है, वो देनी होती है। बस इतना काम होता है नकल अनुभाग। अब वर्कलोड की बात कर लो। एक एक ऑफिस में यूपी में ऐसा बुरा हाल है, एक एक ऑफिस में दस दस हज़ार फाइलें पेंडिंग चल रही हैं और अगर एक क्लर्क को उन दस हज़ार फाइलों के रख रखाव संबंधित एक भी कागज़ मिस नहीं होना चाहिए, इस बात का दबाव होता है उन दस हज़ार फाइलों में। और रोज़ फाइलें कोर्ट में जाती हैं आती हैं, सैकड़ों वकील और सैकड़ों वादकारी और अलग-अलग लोगों के हाथ पड़ती हैं। तो ये इस सबसे ज़्यादा बड़ा दबाव इस पोस्ट पे यही होता है, कैसे उन पत्रावलियों का जो प्रेशर है कि कुछ खो ना जाए या कुछ इसमें से ऐसा ना हो जाए कि हमारे ऊपर कार्रवाई हो जाए, इससे बचना ही सबसे बड़ा वर्कलोड होता है, ठीक है। इसके बाद ड्यूटी आवर्स की बात करें तो सुबह आपको 10 बजे से पहले आना है, ठीक है, सुबह 10 बजे से पहले आना है और शाम को जब तक आप अपना प्रतिदिन का काम निपटा लें, ख़त्म ना कर लें, चाहे 5 बजे हों या 6 बजे हों, निर्धारित समय 5 बजे का है, पर अगर आप काम पेंडिंग रख के जाओगे अगले दिन आके नहीं कर पाओगे, इस वजह से 6 भी बज जाते हैं, 7 भी बज जाते हैं। तो इसमें जाने का कोई टाइम आप खुद फिक्स नहीं कर पाओगे जब आप ये पद पे काम कर रहे होगे, ठीक है। लंच की बात करें तो आधे घंटे का आधे घंटे का लंच मिलता है, लेकिन वो सही समय पे मिल नहीं पाता क्योंकि सही समय पे आपका काम ख़त्म नहीं होता, तो वो कहीं भी आगे पीछे हो जाता है आपका 1:30 बजे से 2 बजे से 3 बजे तक। अब ये हो गया इसका सबसे ज़्यादा वर्कलोड है, फाइलों से संबंधित कोई गड़बड़ हो जाती है, कोई चीज़ खो जाती है, तो इसमें सामने से रोज़ आपको सैकड़ों अधिवक्ता से मिलना होता है और आप वकील को जानते हैं, वकील से डील करना कितना मुश्किल काम होता है, उन सबको डील करना होता है, प्लस अपने अधिकारी को जिस जज के अंडर आप काम कर रहे हैं उसे डील करना होता है। तो ये वर्कलोड होता है इस पोस्ट पे। अब बात करेंगे ग्रुप डी पोस्ट की। काम क्या होता है? काम आपको बहुत सारे पद हैं यहाँ। इस बार पद लिफ्टमैन का भी, वो सॉरी लिफ्टमैन के पद पहले भी थे, इस बार ट्यूबवेल ऑपरेटर के साथ साथ इलेक्ट्रीशियन का पद जोड़ा गया है। इसमें आपको अगर वहाँ कोई ट्यूबवेल ऐसा है ऑपरेट करने वाला या इलेक्ट्रीशियन का काम तो हर कोर्ट में है, बहुत सारी जगह हर जगह लाइट का काम है, बहुत सारा वर्कलोड होगा अगर आप अकेले, अकेले इलेक्ट्रीशियन किसी कोर्ट में फंस जाते हैं।
ठीक है। वर्कलोड तो वही, जितने भी अधिकारी बैठे हैं वो बड़े अधिकारी होते हैं, जज के सामने कोई दूसरा अधिकारी बोल नहीं सकता, कोई किसी की सिफारिश नहीं सुनता, जैसे मन करता है डांट देते हैं अगर उनका काम नहीं हो रहा है तो, ठीक है, लिखित कार्रवाई कर देते हैं। तो कचहरी में काम कर रहे हैं आप, न्यायालय में काम कर रहे हैं, तो वर्कलोड बहुत ज़्यादा रहेगा। इसके बाद ड्यूटी आवर्स की बात करें तो इलेक्ट्रीशियन या ट्यूबवेल ऑपरेटर के पद का ड्यूटी आवर्स हम नहीं कह सकते, कभी भी बुलाया जा सकता है अगर वो अकेला है तो 24 घंटे में कभी भी बुलाया जा सकता है। इसके अलावा जो पोस्ट हैं ऑर्डरली की हैं, प्यून की हैं, प्रोसेस सर्वर की हैं, इनकी बात करें तो प्रोसेस सर्वर क्या होता है, न्यायालय से जो भी कागज़ किसी वादकारी के घर जाता है और उसे सूचना देनी होती है कि हाँ ऐसा ऐसा आपका कोई मुकदमा है या कुछ भी है, या डाक है, चिट्ठी है, तो प्रोसेस सर्वर लेके जाता है उसके घर और उस पर रिपोर्ट लिख के लाता है कि हाँ कोई मिला नहीं मिला, क्या बात हुई। ये प्रोसेस सर्वर का काम है। <clears throat> वर्कलोड इस पे यही रहता है कि वो संबंधित कागज़ जो आप ला रहे हैं, ले जा रहे हैं, उन पे कोई गलत रिपोर्ट ना लग जाए या कोई कागज़ ना खो जाए, ये प्रोसेस सर्वर पे वर्कलोड है। ड्यूटी आवर्स, प्रोसेस सर्वर की ड्यूटी ज़्यादा नहीं होती है। सुबह अपना संबंधित जितने कागज़ मिलने थे उसे दो चार छः उतने लेके आराम से घूम घाम के सबका काम निपटा के शाम को आके दे देता है, ठीक है। ऑर्डरली की बात करें, प्रेशर वाली नौकरी है, अधिकारी के साथ रहना है जब तक वो न्यायालय में रहता है, ठीक है। ऑफिशियली आपको अधिकारी का कोई पर्सनल काम नहीं करना होता है, लेकिन नॉन ऑफिशियली आपको अधिकारी से अच्छे संबंध रखने के लिए आपको छोटी-छोटी बात पे डांटे नहीं, नोटिस ना दे दे, छोटी-छोटी बात पे नोटिस मिलता है न्यायालय में, इसलिए आपको उसके पर्सनल काम भी कुछ करने पड़ जाते हैं। और डल्ली और प्यून के पद पे रहते हुए, जो कि सबसे ज़्यादा समस्या का विषय बना हुआ है, इसलिए इस नौकरी में ज़्यादा दिन कोई रुकना नहीं चाहता और लोग छोड़ जाते हैं। मोस्टली न्यायालय के समय 10 बजे से 5 बजे तक आपका काम है। आपको बोला जाएगा साढ़े नौ बजे आके, और अधिकारी के घर जाने तक उसका जो फाइल वगैरह होगी उसे घर पहुंचा के रख के उसके बाद आप अपने घर जाओ, ये आपका ड्यूटी सिस्टम है। लेकिन इसके अलावा भी अधिकारी कुछ काम बता देते हैं, जजेस कुछ काम बता देते हैं, क्योंकि वो स्वयं बाहर मार्केट में और इसी जगह जाते नहीं हैं, इसलिए कुछ ना कुछ काम रहता है उनके पास, <clears throat> तो वो करना पड़ जाता है आपको इन पदों पे रहते हुए। वर्कलोड बहुत ज़्यादा नहीं रहता है, दिन भर में जो भी अधिकारी तुम्हारा काम बता रहा है वो काम करना होता है, फाइलें वगैरह ढूंढनी होती हैं, जो न्यायालय में उस दिन पेश होनी है वो ढूंढ के पेश करनी होती है। ये और डल्ली और प्यून और इन पदों का काम होता है। चौकीदार का काम, एक चौकीदार दिन में एक रात में या आठ-आठ घंटे, कई चौकीदार हैं तो कोई खास काम नहीं होता है, बस वहाँ बैठना होता है, कौन आ रहा है जा रहा है, ठीक है, गेट खोलने का टाइम क्या है, बंद करने का टाइम क्या है, ये चौकीदार की पोस्ट का काम होता है। और ड्यूटी आवर्स तो मैंने आपको बता दिए हैं, वर्कलोड भी बता दिया है। न्यायालय में काम कर रहे हो तो अधिकारी के नोटिस मिलने का वर्कलोड एक तरफ, और अधिवक्ताओं को डील करने का, उनका काम ना करने पे जो वो झगड़ा करते हैं उसका वर्कलोड एक तरफ, ठीक है, झगड़ा करते हैं, बदतमीजी करते हैं, तो इस बात का प्रेशर बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि जो जजेस भी होते हैं वो अधिवक्ताओं से ज़्यादा छेड़खानी नहीं करते हैं, उन्हें अवॉइड करते हैं। अब इसके बाद बात कर रहे हैं स्टेनोग्राफर के वर्कलोड की।
स्टेनोग्राफर का जो वर्कलोड होता है, वर्क क्या होता है, जिन पत्रावलियों में अधिकारी कोई आदेश करना चाहता है आज, ठीक है, आदेश का मतलब कोई छोटा मोटा आदेश भी हो सकता है कि आज पत्रावली पेश हुई, अगर ये बात भी वो लिखवाना चाहता है कि पत्रावली पेश हुई और मैंने ये ये काम इस पत्रावली में किया है, तो ये भी काम स्टेनो टाइप करेगा, ठीक है। पत्रावली पर आरोप तय होगा कि इस व्यक्ति पर ये आरोप लगा रहा हूँ, आज मैं पत्रावली मेरे सामने पेश हुई, अब इसकी प्रोसीडिंग आगे चलेगी, तो ये आरोप भी स्टेनो लिखता है, ठीक है। यहाँ से स्टेनो का काम शुरू हो जाता है। जमानत अगर किसी की होनी है, किसी जज के सामने पेश हुआ मुकदमा, तो जमानत स्टेनो लिखेगा, केस का निर्णय स्टेनो लिखेगा, ठीक है। ऐसा होता है कि आपको डिक्टेशन दी जाए आपके पैड पे, आप उसे नोट करें, फिर आप उसे टाइप करें। पहले से सेलेक्टेड फॉर्मेट्स हैं, उन फॉर्मेट्स के अकॉर्डिंग आपको टाइप करना है, ठीक है। ज़्यादा कोई ख़ास काम नहीं है, दो या तीन महीने में आदमी काम सीख जाता है इसका। वर्कलोड जितनी देर अधिकारी बैठा है जितनी देर उतनी देर आपको वहाँ बैठना है। अगर कोई एक्स्ट्रा काम पेंडिंग है जो आप नहीं कर पाए आज के दिन में, तो आप एक घंटे ज़्यादा रुक के उसे टाइप करके निपटा के जा सकते हैं, कोई ख़ास वैसा टेंशन वाला मामला नहीं है। और उसके बाद ड्यूटी आवर्स सुबह दस बजे से शाम अधिकारी के, पीठासीन अधिकारी या जज महोदय के घर जाने तक आपका काम जो है वो आपका ड्यूटी आवर है। मैं बता सकता हूँ कि जैसा वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ, जितना प्रैक्टिकल होके मैं आपको बता रहा हूँ, इतना प्रैक्टिकल वीडियो शायद ही आपको यूट्यूब पर मिलेगा। मैंने इन चीज़ों को बहुत पास से देखा है, पूरा प्रक्रिया देखी है, क्या है कचहरी में, क्या है जिला न्यायालयों में, सिविल कोर्ट में क्या प्रक्रिया चलती है, इसे बहुत अच्छे से समझा है, इसलिए मैं आपको अच्छे से बता पा रहा हूँ जैसा यहाँ होता है। काम के दबाव के साथ अधिवक्ता का दबाव बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए लोग इस नौकरी को छोड़ के बाद में स्विच कर जाते हैं दूसरी नौकरी में अगर मिल जाती है तो। अगर नहीं मिल रही है तो बहुत अच्छी भर्ती है, छः महीने में कंप्लीट होती है, ज्वाइनिंग मिलती है। थोड़ा सा पब्लिक में भी आपका सिस्टम ठीक रहता है इस विभाग में रहते हैं, क्योंकि पुलिस पे आपका दबाव थोड़ा बन जाता है, नाजायज़ आपको पुलिस कभी परेशान नहीं कर पाती है। अधिवक्ताओं से कुछ से जान पहचान हो जाती है, बड़े जजेस से जान पहचान हो जाती है। बस ये सिस्टम आप समाज में बना के रख लेते हैं, थोड़ा लोगों में पहचान हो जाती है। बाकी इस विभाग में नौकरी करना एक प्रेशर का काम है, ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर इस भर्ती में आपको टिके रहना है, इसमें पूरी जानकारी चाहिए आपको, कैसे तैयारी करनी है, कौन सी किताबें पढ़नी होती हैं, किस लेवल का एग्ज़ाम आता है, क्या माइंडसेट रखना चाहिए एग्ज़ाम करते हुए, माइनस मार्किंग नहीं है तो उसका फ़ायदा कैसे उठाना है, ये सारी चीज़ें आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगी। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इससे आपको कुछ फ़ायदा मिला होगा। <clears throat> बात करें ड्राइवर, जैसे मैंने ड्राइवर को बताना मैं भूल गया, ड्राइवर को बता देता हूँ जो लोग ड्राइवर के लिए वीडियो देख रहे हैं।
कि जो ड्राइवर हैं उनका काम <clears throat> रोज़ नहीं होता है। ड्राइवर आया सुबह, अगर अधिकारी ने फ़ोन नहीं किया है तो वो दस बजे ड्यूटी पे आ जाएगा। अगर अधिकारी फ़ोन करके बुलाता है कि मुझे आठ बजे कहीं जाना है तो आठ बजे आ जाएगा। ड्राइवर के काम में दिक्कत यह है कि जब भी कोई त्यौहार आता है, कोई ऐसी चीज़ आती है, तो अधिकारी खुद अपने घर जाता है। जिस भी अधिकारी का वो ड्राइवर है तो उस ड्राइवर को उस दिन छुट्टी नहीं मिल पाती समय से। अधिकारी को उसके घर छोड़ के फिर उसे अपने घर जाना है नहीं जाना है, ये अधिकारी डिसाइड करते हैं, ये जज डिसाइड करते हैं कि तुम्हें घर जाना है या मेरे साथ रहना है, क्योंकि तुम्हारी ड्यूटी, ड्राइवर की ड्यूटी गाड़ी के साथ और गाड़ी अधिकारी के साथ, तो ड्राइवर की पोस्ट में ये थोड़ी दिक्कतें आती रहती हैं। <clears throat> बाकी मैंने दूसरे वीडियो में बताया है कि रिटन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद टाइप वो होगा, सॉरी आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। रिटन एग्ज़ाम के नंबर के आधार पे ड्राइविंग टेस्ट आपको क्वालिफाई करना होगा। बाकी डिटेल वीडियो पड़ा हुआ है, उस पर आप देख सकते हैं। ड्यूटी आवर्स की मैंने बता दिया, ड्यूटी आवर्स ड्राइवर का फिक्स नहीं है, अधिकारी कहीं जाएगा तो साथ में जाना ही पड़ेगा। वर्कलोड कुछ खास नहीं है, अधिकारी से संबंध अच्छे हैं तो आप आराम से अपनी ड्यूटी कर सकते हैं, कोई नोटिस वोटिस और ये संभावनाएं आपके साथ नहीं रहेंगी। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, तो लाइक करके जाइएगा प्लीज़।